कक्षा 8 के क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं। निम्न में से प्रत्येक के योज्य प्रतिलोम लिखो। हमें योज्य प्रतिलोम लिखने हैं। जैसे संख्या दे रखी है हमारे पास में दो बटा आठ माइनस पाँच बटा नौ माइनस छः बटा में माइनस एक और चौथी संख्या दे रखी है दो बटा में माइनस नौ और पांचवी संख्या दे रखी है उन्नीस बटा में माइनस का छः। इनका हमें क्या ज्ञात करना है? योज्य प्रतिलोम ज्ञात करना है। तो हम पहले देखते हैं कि योज्य प्रतिलोम होता क्या है। जैसे किसी भी किसी परिमेय संख्या है, ये परिमेय संख्या ए बटा बी मैंने कोई परिमेय संख्या ली है, इसका योज्य प्रतिलोम क्या होगा? तो एक बटा बी प्लस माइनस ए बटा बी, तो इसका योज्य प्रतिलोम क्या होगा? मतलब कि इसमें ऐसी ए बटा बी में ऐसी संख्याएं जोड़नी है कि जोड़ने पर उसका आंसर क्या आए, हमेशा ही शून्य आए, तो वो उसका क्या कहलाता है? योज्य प्रतिलोम कहलाता है। जैसे माइनस जैसे माइनस ए बटा बी का योज्य प्रतिलोम क्या होगा? प्लस ए बटा बी, क्योंकि इन दोनों को जोड़ने पर क्या आता है? जीरो। जैसे तीन, मैंने संख्या लिखी है तीन, तीन का योज्य प्रतिलोम क्या होगा? माइनस तीन, क्योंकि इसको जोड़ने पर क्या आना चाहिए? जीरो आना चाहिए। जैसे कि संख्या दे रखी है माइनस ग्यारह, माइनस ग्यारह का योज्य प्रतिलोम क्या होगा? प्लस ग्यारह, क्योंकि जब माइनस ग्यारह में प्लस ग्यारह जोड़ूंगा तो उसका उत्तर क्या आएगा? जीरो। ऐसी दो संख्या जिन्हें जोड़ने पर क्या आ जाए? शून्य। जैसे कि मैंने संख्या लिखी पच्चीस, पच्चीस का योज्य प्रतिलोम क्या होगा? माइनस का पच्चीस होगा, क्योंकि पच्चीस में पच्चीस घटाएंगे तो क्या आएगा? शून्य आएगा। वो उसका क्या कहलाता है? योज्य प्रतिलोम। अब हमारे पास में पहली संख्या थी दो बटे आठ का योज्य प्रतिलोम, तो दो बटे आठ का योज्य प्रतिलोम क्या होगा? माइनस दो बटे आठ है, क्योंकि दो बटे आठ का योज्य प्रतिलोम माइनस दो बटे आठ, क्योंकि दो बटे आठ में अगर माइनस दो बटे आठ जोड़ेंगे तो आंसर क्या आएगा? शून्य। इसी प्रकार माइनस पाँच बटे नौ का योज्य प्रतिलोम प्लस पाँच बटे नौ है, क्योंकि माइनस पाँच बटे नौ में प्लस पाँच बटा नौ जोड़ने पर शून्य आता है। अब यहाँ देखो माइनस छः बटा में माइनस पाँच है, पहले तो देखो माइनस से माइनस क्या हो जाएगा? कट जाएगा, तो हमारे पास में संख्या बचेगी छः बटा में पाँच, ये संख्या बचेगी। तो छः बटे पाँच का योज्य प्रतिलोम, छः बटे पाँच ये संख्या, इसका योज्य प्रतिलोम क्या होगा? माइनस छः बटे पाँच, क्योंकि छः बटे पाँच में माइनस छः बटे पाँच को अगर हम जोड़ेंगे तो उसका आंसर क्या आएगा? शून्य। इसी प्रकार हमारे पास में संख्या है दो बटा में माइनस नौ का, दो बटा माइनस नौ है ये संख्या है, इसका योज्य प्रतिलोम ज्ञात करना है तो हम इसके हर में या माइनस दे रखा है उसको हटाएंगे। तो हर को हम क्या करेंगे? धनात्मक करेंगे। हर को धनात्मक कैसे करते हैं? तो दो बटा माइनस नौ को ऊपर नीचे माइनस एक से गुणा करते हैं, माइनस एक से गुणा करेंगे तो दो को माइनस एक से गुणा करेंगे तो माइनस का दो, और माइनस नौ को माइनस एक से गुणा करेंगे तो प्लस का नौ, क्योंकि माइनस को जब भी माइनस से माइनस को माइनस से गुणा करते हैं तो प्लस आता है, तो माइनस को माइनस से गुणा किया प्लस, तो माइनस दो बटा नौ का योज्य प्रतिलोम क्या हो जाएगा? प्लस का दो बटा नौ, क्योंकि इन दोनों को जोड़ने पर शून्य आता है। इसी प्रकार आगे वाली संख्या हमारे पास में है उन्नीस बटा में माइनस छः, उन्नीस बटा में माइनस छः, इसका हर का क्या करेंगे, धनात्मक बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, माइनस एक को ऊपर नीचे से गुणा करेंगे। उन्नीस को माइनस एक से गुणा किया तो माइनस उन्नीस, माइनस छः को माइनस एक से गुणा किया तो क्या आएगा छः, क्योंकि अभी मैंने बताया था माइनस को माइनस से गुणा करते हैं तो क्या आएगा, प्लस का चिन्ह है, तो यहाँ आ गया प्लस का छः और हमारे पास में संख्या बन गई उन्नीस बटा में छः। तो इसका योज्य प्रतिलोम क्या होगा, माइनस उन्नीस बटा छः, इसका योज्य प्रतिलोम क्या होगा, उन्नीस बटा छः। ये हमारा दूसरा क्वेश्चन था। धन्यवाद।